Arc of the foot का क्या मतलब होता है यह आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं Arc of the foot जो है पैर के तलवे की जो घुमावदार सरंचना होती है उसको कहा जाता है याने कि इसको आप जो की हडियों, टेंडन और सनायू बंधन से मिलकर बनी हुई होती है याने कि Arc of the foot refers to the curved structure on the underside of the foot that supports weight and helps with balancing and movement These are three main types of arcs in foot, the medial arc, the lateral arc and the transwork arc याने कि जो arc होती है इसको भी तीन भागों में बाटा हुआ होता है और जो तलवे की जो घुमावदार सरंचना होती है उसी को arc of the foot कहा जाता है इसके बारे में और detail से पढ़ना चाहें तो आपकी screen पर और वीडियो के description में दिया गया है आप पढ़ सकते हैं उसको और भीता तरीके से समझ सकते हैं अब आप किसी भी word का मतलब Hindi और English में YouTube पर सर्च कर सकते हैं आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतो बकवास के सीधा उस word का मतलब समझ पाएंगे तो ऐसी ही वीडियो को देखते रहने के लिए चैनल को subscribe करें और bell icon को press करें